Hey guys welcome back EV Sunday news में आप सभी का स्वागत करते हैं और हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते में ढेर सारी रिलेटेड न्यूज है, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Suzuki Burgman. वैसे तो इंडिया के रोडों पे हमने electric वर्जन ऑफ burgman देखा है टेस्ट करते हुए काफी समय से, उसके बाद बीच में कहीं पे भी हमने टेस्ट करते हुए Suzuki Burgman को नहीं देखा। बट फाइनली टोक्यो में एक ऑटो एक्सपो चल रहा है, Tokyo Auto expo, EV और सारी जो गाड़ियां है वो सारे showcase की गई है। वहां पे Suzuki Burgman electric को showcase किया गया और इस गाड़ी में आपको देखने को मिल रही है एक रिमूवेबल बैटरी। हालांकि जो रेंज showcase की गई है इस burgman की वो काफी कम है, 44 किलोमीटर, जो कि इंडिया के हिसाब से मेरे को लगता है कि burgman सूट नहीं करेगी अगर इस रेंज के हिसाब से इंडिया में आती है। बट इंडिया के लिए कुछ अलग ही वेरिएंट में या कुछ और ही देखने को मिलेगी सुजुकी की तरफ से। बट ये burgman इंडिया में सस्टेन के हिसाब से तो नहीं बनाई जा रही, बट हाँ इसको ऑटो एक्सपो में showcase किया गया है जो टोक्यो में चल रहा है। सेकेंड न्यूज जो निकल के आ रही है वो आ रही है अगेन होंडा की तरफ से, और ये भी टोक्यो ऑटो शो से आ रही है। टोक्यो में काफी ज्यादा कंपनियों ने पार्टिसिपेट किया अपनी गाड़ी को showcase करने के लिए, और यहाँ पे होंडा ने भी अपनी गाड़ी को showcase किया। ये जो electric scooter ये कॉन्सेप्ट है SCE, और इसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका, अगर आपको सर्च करना है तो मेरे चैनल पे जाकर सर्च कर सकते हैं। ये जो गाड़ी है कॉन्सेप्ट है, अभी इसका पूरा आया नहीं है, ये कॉन्सेप्ट बनाया गया, बट डिजाइन वाइज काफी अच्छी लग रही है। एलईडी सेटअप दिया गया है और इसका जो टच स्क्रीन है मैंने किसी के वीडियो में देखा था वो चल नहीं रहा था, तो मतलब ये टोटली कॉन्सेप्ट है। लेकिन हाँ इसी पे बेस्ड आपको होंडा की electric scooter जो इंडिया में आने वाली है, जो एक्टिवा पे बेस्ड है, उसमें कुछ चीजें तो इस गाड़ी से जरूर लिया जाएगा, क्योंकि इस गाड़ी पे भी टेक्नोलॉजी पे काम किया है company ने। देखने वाली बात है कि किस प्राइस पॉइंट में होंडा company इस गाड़ी को लॉन्च करती है इंडिया में। मैं पहले ही बता देता हूँ, ये जो गाड़ी है, ये जो दो गाड़ियां है burgman और होंडा, एक्चुअल में बहुत लेट आने वाली है। नेक्स्ट ईयर तक अनाउंसमेंट का सुना है और पता नहीं कब तक इंडिया में लॉन्च होगी। जब तक एक पूरा बूम नहीं आएगा इंडिया में तब तक मेरे को लगता है कि ये गाड़ियां इंडिया में नहीं आएगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है ओला। अब ये न्यूज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा सा मैं क्या ही बोलूं, मतलब मिक्स है। ओला ने जो उनके ऑफर्स प्रोवाइड किए थे, लाइक जिसमें आपको ज्यादा festival offer मिल सके, उसमें मैंने एक बताया था एक्सचेंज ऑफर मैक्सिमम टेन के तक प्रोवाइड करेगी, बट जब दूसरी कंपनियों ने फोर्टी फोर्टी के तक एक्सचेंज बोनस प्रोवाइड करने का वादा कर दिया तो ओला company ने दस हजार से बढ़ा के उसको पंद्रह हजार कर दिया। इसके अलावा जो ओला एस वन एक्स जो लकी ड्रॉ वाला सिस्टम चल रहा है पर डे वाला, जो फेस्टिवल सीजन में इन्होंने निकाला है, वो एक्चुअल में चल रहा है और काफी लोग को ओला एस वन एक्स मिल भी चुका है। और ट्विटर पे आपको इसके कुछ इमेजेस भी देखने को मिल जाएगा जिन लोगों को ओला एस वन एक्स मिली है एज एन लकी ड्रॉ। इसके अलावा ओला की बात करें तो यस, गीगा फैक्ट्री के लिए इन्होंने थर्टी टू थाउजेंड डॉलर का इनका फंड रेज हुआ है, जिससे इनकी फैक्ट्री और ताबड़तोड़ तरीके से बनना स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन ये सारे जो मैंने न्यूज बताया ओला के, ये तो चलो पॉजिटिव वे में भी है, लेकिन एक न्यूज आई है पुणे से जहां पे ओला की Ola S one pro gen one में आग लग चुकी है। बट company की तरफ से इस पर रिप्लाई भी आ चुका है कि उन्होंने बोला है कि आफ्टर मार्केट से कुछ कुछ कराया गया है, इस कारण से इस गाड़ी में आग लगी है। बट उसी ट्विटर के नीचे काफी लोग बोल रहे हैं पहले से ही शोरूम के लिए काफी बार इन्होंने रिक्वेस्ट रेस किया था। वैसे मैंने ट्विटर के कमेंट्स में पढ़ा है, बट एक्चुअल में क्या है वो तो जब उन पर्सन के तरफ से पूरा स्टेटमेंट आएगा तब हमको पता चलेगा कि क्या है। इसके पहले भी एक ऐसा हादसा हुआ था बेंगलुरु या कहीं पे तो हुआ था, बट वहां पे उन्होंने प्रॉपरली पूरा इंसिडेंट को जस्टिफाइड किया था कि क्या क्या कहानी है, और प्लस उन्होंने पूरा वहां पे सेटलमेंट भी किया था, सब कुछ था। बट इस बार इस केस में क्या होगा वो तो आने वाले समय में ही पता चलेगा, बट ओला की तरफ से रिस्पॉन्ड आ चुका है। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है रिवोट एन एक्स 100। company ने यहां पे अपनी जीरो से लेके गाड़ी बनने तक का पूरा का पूरा प्रोसेस का एक वीडियो शेयर किया है। ऐसा नहीं है कि बाहर से पार्ट्स मंगवाया, असेंबल किया और लॉन्च कर दिया, ऐसा नहीं है। डिजाइनिंग पूरी की पूरी यहाँ हुई है। बट मैं एक चीज बोलना चाहूंगा, बैटरी बनाने के लिए कुछ चीजें आज भी हमको इंपोर्ट कराना पड़ता है, चाहे कितनी भी बड़ी company क्यों ना हो। बैटरी के लिए कुछ पार्ट्स होते हैं जो बाहर से मंगवाने पड़ते ही पड़ते हैं। हालांकि बैटरी इंडिया में बन जाए कोई दिक्कत नहीं, बट उसमें लगने वाला मटेरियल में कुछ कुछ चीजें बाहर से मंगवानी पड़ती है जो हमारे इंडिया में नहीं मिलता है। यही कारण बोलते हैं कि इंडिया में मैन्युफैक्चर्ड तो है बट कुछ पार्ट्स बाहर से जरूर आए होते हैं इन गाड़ियों में। तो यस, रिवोट company अपनी गाड़ी को पूरा इन हाउस डेवलप किया है, उसके ऊपर उन्होंने वीडियो बना दिया। हालांकि इसकी डिलीवरी कब स्टार्ट होगी वो तो कुछ दिन में अनाउंसमेंट हो ही जाएगा, लेकिन जब भी आएगा मैं जरूर आपको अपडेट कर दूंगा। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं टाटा की अपकमिंग electric व्हीकल जो कि है कर्व ईवी। इस पे काफी तगड़ा काम चल रहा है और ये काफी फ्यूचरिस्टिक गाड़ी होने वाली, दिखने में बहुत ही अद्भुत होने वाला है। ये electric व्हीकल 500 किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड करने वाला है और ये प्रीमियम गाड़ी होने वाली है टाटा की तरफ से। टाटा टोटली डोमिनेट कर रहा है इंडियन मार्केट में, अपनी गाड़ियों को ऐसा सेल कर रहा है। अगर मैं बात करूं फेस्टिवल सीजन की, ऐसा बिक रहा है ना, ऐसा बिक रहा है, मैं क्या ही बोलूं, मतलब गजब बिक रहा है, बहुत ही गजब बिक रहा है। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है एम्पियर company की तरफ से। एम्पियर की मैग्नस ई एक्स और प्राइमस दोनों में ही festival offer इन्होंने प्रोवाइड किया है। बस ये जो फेस्टिवल जो सीजन वाला जो ऑफर है ये ऐसा नहीं है कि गए और मिल गया, इसमें बाकायदा इन्होंने स्पिनिंग वाला सिस्टम रखा है। स्पिन करने पे गारंटी इनाम तो मिलने वाला है, बट इसमें एक फ्लैट डिस्काउंट भी मिलेगा अगर स्पिन करने पे उस जगह पे पहुंचता है अपना स्पिनर तो। लगभग दस हजार रुपए आपको एज एन ऑफ मिलेगा मैग्नस ई एक्स में, और प्राइमस में लगभग चौदह हजार को मिलने वाला है। बट ये पूरा लकी वाला सिस्टम है, हालांकि कंफर्म यहाँ पे गिफ्ट तो मिलना ही मिलना तय है। उन्होंने पूरा का पूरा मेंशन किया है, उनके वेबसाइट पे जाके चेकआउट करना है तो कर सकते हैं। नेक्स्ट और the last news of this week, वैसे मैं आपको बता दूं Ev Sunday काफी समय से नहीं आ रहा था क्योंकि मैं बहुत ज्यादा बिजी था, बट जो फाइनल न्यूज है वो है गोगोरो की तरफ से। और गोगोरो की तरफ से मैं एक्चुअल में ज्यादा एक्साइटेड इसलिए भी हूं क्योंकि ये एक ऐसी company है जिसने ताइवान में अपनी गाड़ी का लोहा मनवाया, यानी उनकी गाड़ियां सबसे ज्यादा डिमांडिंग है गोगोरो की। उनका जो बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क है वो सबसे तगड़ा माना जाता है ताइवान में, और company इंडिया में भी ऐसे कुछ करने का सोच रही है, लेकिन वो धीरे धीरे स्टेप ले रही है, एकदम से स्टेप नहीं ले रही, पहले पूरा मार्केट को समझ रही है। और रिसेंटली company ने एक गाड़ी के नाम को रजिस्टर्ड किया है जिसका नाम है जी एक्स टू बाहर के देशों में रेवा नाम से इसको सेल किया जाता है। इस गाड़ी में 112 किलोमीटर की आईडीसी रेंज मिलती है और 1.6 किलोवाट आवर लिथियम आयन बैटरी दी गई है। तो इस हफ्ते इतने ही न्यूज है। बजाज चेतक के ऊपर ऑलरेडी एक न्यूज था जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि साउथ के कुछ स्टेट्स में ही ऑफर मिल रहा है पंद्रह हजार ऑफ का, जहां पे वो स्टॉक क्लियरेंस के लिए वो ऑफर लगा रहे हैं। तो बजाज चेतक का ज्यादा कुछ न्यूज है, बाकी भी न्यूज़ है बट उतना कुछ खास न्यूज़ नहीं है। तो जितने न्यूज इंपॉर्टेंट थे वो सारे के सारे मैं बता दिया। वीडियो अच्छा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज चैनल को एक बार चेकआउट करना। अब से डेली वीडियो आने वाले जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज होंगे पर डे के वो आपको शाम को सात से आठ के बीच में जरूर मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।